नमस्कार, मैं अनुराग, आप लोग देख रहे हैं Pomtoy Anurag YouTube channel और आज हमारे साथ हैं लक्की चौधरी जी और इनका ये प्यारा सा पप्पी है। इनके यहाँ एक बार और आए थे और एक बार फिर से आए हैं इस प्यारे से पप्पी को देखने के लिए। दोस्तों, इस पप्पी का ये प्रॉब्लम अभी है कि ये घर में कोई आंटी हो तो उसका साड़ी पकड़ के लटकने लगता है, उसको काटने लगता है, या फिर कोई बच्चा हो तो उसके हाथ में बाइटिंग करने लगता है। इसको ज़्यादा प्यार करो तो हाथ में वो बाइटिंग करने लग जाता है। मतलब कि बाइटिंग का इशू इस पप्पी में है। और इसके पप्पी में ही नहीं, बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि उनके पप्पी में ये बाइटिंग टेंडेंसी है, प्लीज़ कुछ बताइए कि सही हो जाए। ठीक है, नो नो। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको लाइव सॉल्यूशन बताऊंगा और इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि जो रिसर्च किया हुआ चीज़ मैं आपको बताऊंगा वो आपको जल्दी जानने के लिए नहीं मिलेगा और बहुत ही मस्त ट्रिक है। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए और आपको ऐसी बहुत सारी वीडियोस मिलती रहे उसके लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरीके के रेड कलर में आपको नीचे सब्सक्राइब मिल जाएगा और बाद में बेल के आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, नहीं तो आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आप लोग जानिए कि कोई भी पप्पी अगर बाइटिंग कर रहा है तो इसका क्या मतलब है। रीज़न तो कुछ ना कुछ होना चाहिए। इस दुनिया में हर कारण के पीछे कुछ ना कुछ वो रीज़न होता ही है। कोई चीज़ हो रहा है तो उसके पीछे कुछ ना कुछ रीज़न तो होगा ही। दोस्तों, कोई पप्पी आपको बाइट कर रहा है ना, इसका मतलब ये है कि आपका पप्पी आपको बहुत ज़्यादा प्यार करने की कोशिश कर रहा है। हम लोग ह्यूमन में क्या है कि किसी को प्यार करना चाहते हैं तो गले लगा लेते हैं, लेकिन डॉग्स उस चीज़ को नहीं समझते हैं। डॉग किसी को प्यार करना चाहते हैं ना तो उसको बाइटिंग करके जताना चाहते हैं कि वो उसे बहुत ज़्यादा प्यार कर रहे हैं। जैसे ये देख सकते हो, मैं इसके साथ थोड़ा बहुत घुल मिल जाऊँगा ना तो ये मेरा उंगली या फिर ये सब बाइट करने लग जाएगा। मतलब कि ये ये अपना प्यार मुझे शो करना चाह रहा है, ये बिल्कुल भी गलत नहीं है। अब दूसरा रीज़न मैं आपको बता रहा हूँ कि इसके दांत जो ग्रो हो रहे होते हैं ना, उसके वजह से इसको थोड़ा सा इरिटेशन होता है, जिसके वजह से ये आपके हैंड को बाइट करेंगे या फिर आपके घर में कोई सा भी सामान रह गया तो उसको बाइट करेंगे, ताकि वो तिथ में जो हल्का हल्का सा हो रहा है उसको रिलैक्स किया जाए। और ये चीज़ें ह्यूमन के बेबी में भी होती है ना।
जी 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 बिल्कुल।
हाँ, अगर आप लोग बिहार से होंगे या फिर कहीं और से होंगे तो ह्यूमन के बेबी को पहले दिया जाता था एक चटनी दिया जाता था, वो बनता है काठ का बनता है, गोल टाइप का, जैसे लॉलीपॉप होता है ना उस टाइप का बनता था, ताकि वो उस पर बाइटिंग करे, इस टाइप का होता था।
जी जी। जी जी।
लेकिन दोस्तों डॉग के लिए तो कुछ ऐसा है नहीं, क्योंकि अगर आप दोगे तो मैं भी वो निगल जाए या फिर काट है तो उसको नुकसान भी करेगा। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको जो सॉल्यूशन बताऊंगा उसको काफ़ी अच्छे तरीके से सुनिए। एकदम वो ट्रिक आजमाया हुआ है। जैसे कि आपने आगे वाले वीडियो में छोटा सा ट्रायल आपने देखा होगा कि डॉग कैसे पहले बार्किंग कर रहा था, फिर कैसे सही हो गया।
तो अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि मैं आपको 30 सेकेंड में वो चीज़ें दिखलाना चाहता हूँ। देखिए कि डॉग पहले कैसे कर रहा था और फिर वो कैसे हो गया। थोड़ा सा 30 सेकेंड है ताकि आपको वो ट्रायल पता चल जाए।
चार नौ मारबड़ चार मंगा चमो चार नौ नौ चार नौ चार नौ चार नौ चार नौ। ओ रहता था। हम्म, मत मत। हम्म।
गेदा। तो दोस्तों आपने वो ट्रायल देख लिया, कितना मज़ेदार था कि इतना जल्दी वो डॉग मात्र तीन दिन में बाइटिंग स्टॉप करना छोड़ दिया। अब मैं आपको बतलाना चाहता हूँ दोस्तों, कोई भी डॉग अगर आपको बाइटिंग कर रहा है तो उसको आप लोग कैसे रोकोगे? दोस्तों कोई भी पप्पी, कोई भी डॉग आपको बाइट करने की कोशिश कर रहा है, एग्रेशन वाला नहीं, ये प्ले वाला बाइटिंग, तो वहाँ पे आपको क्या करना है आप लोग जान लीजिए। वहाँ पे दो चीज़ आप कर सकते हो। सबसे पहला चीज़ कि आप उस पप्पी को नो नो बोलोगे ताकि आपका डॉग समझ जाए कि अरे ये तो गलती है, मुझे नहीं करना चाहिए। अब दोस्तों बहुत सारे लोग बोलोगे कि मैं अपने पपी को नो नो बोलता हूँ, वो समझता ही नहीं है और फिर भी वो बाइटिंग करता है। करती है ना? क्यों करती है बोलो, क्यों करती है? वो बाइटिंग करती है। तो अब इसका क्या सॉल्यूशन है, अब मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे दूसरा सॉल्यूशन है, वो है डाइवर्जन का सॉल्यूशन। दोस्तों आप लोग को पता होना चाहिए कि ट्रेन में, बस में जो चोर होते हैं वो चोरी कैसे करते हैं। मैं आपको इसके पीछे का लॉजिक बताता हूँ। वो चोरी डाइवर्जन मेथड से ही वो चोरी करते हैं। जस्ट लाइक कि आप ट्रेन में हो, बीच में हो, जहाँ पे बहुत ज़्यादा भीड़ है, तो वो पीछे से आएंगे, हो सकता है कि आपके सर में ठोकर लगा दे और आपके सर में जैसे ही ठोकर लगा वैसे ही आपके पीछे से जो पर्स है आगे से या फिर पीछे से वो पर्स गायब हो जाएगा। आपका ध्यान गया यहाँ पे दर्द पे और उसके बाद पर्स गायब हो गया, तो आपका ध्यान पर्स पे नहीं जाएगा। ऐसे ही कुछ डाइवर्जन यूज़ किया जाता है। आप ये मत सोचना कि मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, ये सब चीज़ें मैं टीवी में देख के, मतलब छोटी-छोटी चीज़ें जो मैं गेस करता हूँ वही चीज़ मैं अपने डॉग पे अप्लाई करता हूँ, ताकि मतलब कहीं ना कहीं कुछ लिंक हो जाता है डाइवर्जन का। तो ये डाइवर्जन आप अपने डॉग पे कैसे यूज़ करोगे मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों कोई पपी आपको बाइट करने की कोशिश कर रहा है तो पहला तो मैंने आपको बताया था नो वाला, मना कीजिए, और दूसरा डाइवर्जन में अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि डाइवर्जन में आप क्या कर सकते हो कि कोई सा आप टॉय ले लीजिए, कोई खिलौना ले लीजिए, ठीक है। जैसे वो बाइट करने की कोशिश कर रहा है, उसको बोलिए Angel Angel Angel, good girl good girl good girl good girl, उसके माउथ के आगे पीछे आगे पीछे टॉय को इस तरीके से कीजिए, तो वो क्या करेगा कि टॉय पे बाइट करने की कोशिश करेगा, इसी से करेगा, टॉय पकड़ के टॉय के साथ खेलने लग जाएगा और थोड़ा देर खेलेगा मात्र, ज़्यादा देर वो नहीं करेगा, थोड़ा देर। जैसे कि आप देख सकते हो कि ये मुझे अभी बाइटिंग कर रहा है ना, तो इसको अभी कैसे रोकना है, देखिए नो वाला मैं आपको बता रहा हूँ, Angel no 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 good girl, एकदम प्यार से उसको रोकिए, ऐसा नहीं कि एकदम नो एक थोपी मार दिए वो तो डर, डर ही जाएगा। एकदम जैसे वो बाइटिंग करने की कोशिश करेगा, जैसे देखिए Angel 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 good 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 girl, जैसे देखिए अगर ये बाइट करने की कोशिश करे तो उसको प्रेम से रोकना है, इस तरीके से नो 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 इस टाइप से करोगे ताकि वो छोड़ दे। लेकिन मेनली मैं आपको डाइवर्जन वाला बता रहा हूँ। तो सबसे पहले तो आपने समझ लिया टॉय वाला, उस टॉय से आप उसको ऐसे ऐसे करोगे तो उसका ध्यान टॉय पे चला जाएगा, लेकिन टॉय पे कुछ ही देर तक ध्यान रहेगा, उसके बाद वो छोड़ के आपके ऊपर आ जाएगा बैटिंग करने के लिए। उसके बाद आपको क्या करना है कि देखिए वो चाहता है कि वो आपके साथ खेले और आप भी उसके साथ बिजी हो जाएं, इसी की वजह से वो आपको बाइटिंग कर रहा है, आपको प्यार कर रहा है ताकि आप उसके साथ बिजी हो जाएं और ये भी खेले। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, वही चीज़ करना है जो आपका डॉग चाह रहा है। बाइटिंग करते समय <clears throat> आप उसका नाम लोगे एंजल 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 और वहाँ से उठ जाओगे, उसको अपने पास बुलाओगे, थोड़ा सा दूर जाओगे, इस टाइप से उसको बिजी कर दोगे, उसको डाइवर्ट कर दोगे उस मुद्दे से कि वो आ, बाइटिंग करना चाहता है एक्चुअली में, वहाँ से डाइवर्ट करके उसको खेलने पे लगा दोगे। तो ये दूसरा मेथड था, दूसरा टिप्स था। अब डाइवर्जन का मैं आपको तीसरा टिप बता रहा हूँ, ये काफ़ी शानदार है दोस्तों। यहाँ पे आप लोग क्या कर सकते हो कि आप अपने डॉग को कोई सा भी ट्रेनिंग दिए हुए हो, जैसे कि सिट ट्रेनिंग दिए हुए हो, हैंडशेक का ट्रेनिंग दिए हुए हो, तो उस समय आप लोग क्या करोगे कि जैसे ही आपका puppy biting करने की कोशिश करे, आप धीरे से डाइवर्ट उसको करो, good girl good girl good girl. Biting करते समय एकदम ऐसे नहीं खींच लोगे, बाइटिंग कर रहा है ऐसे नहीं खींच लोगे, तो आपका डॉग कैच कर लेगा कि अरे मैं बाइट कर रहा हूँ तो वो ऐसे खींच रहे हैं, मैं और बाइट करूँगा। ये चीज़ें डॉग कैच करते हैं, तो आपको डायरेक्टली नहीं खींचना है, प्यार करते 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 उसका हाथ ऐसे करके खींच लेना है, ठीक है। जैसे देखिए ये बाइट करने, करने की कोशिश कर रही है, तो इसको प्यार करते करते आपको हाथ वहाँ से हटा देना है। उसके बाद उसको आप ट्रेनिंग करवाइए, सिट डाउन कर रहा है तो कुछ ट्रीट दे दीजिए, फिर हैंड शेक कर रहा है तो फिर हैंड शेक आप उसे करवा के कुछ ट्रीट दे दीजिए, ताकि वो बिजी हो जाए उस चीज़ से। क्या हो गया? ओए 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 ओए, इरिटेट हो गई रे, आ जा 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 जा। जैसे कि मैं हाथ यहाँ पे रखता हूँ तो ये हैंड शेक कैसे करने लग जाती है, बहुत ही प्यारी है ये। तो इसी तरीके से आप कर सकते हो। अब मैं आपको चौथा टिप बता रहा हूँ, बहुत ही, क्या हो गया, क्या हो गया, क्या हो गया, क्या हो गया एंजल तू?
अब यहाँ पे मैं आपको चौथा टिप्स बतलाने वाला हूँ जो कि और भी ज़्यादा शानदार है। अब दोस्तों मैं आपको चौथा चीज़ बतला रहा हूँ, वो चीज़ आपको ध्यान जरूर देना है। अब दोस्तों यदि आपका डॉग 3 मंथ या फिर 4 मंथ का हो चुका है तो आप लोग उसको डॉग च्यू भी दे सकते हो, या फिर calcium बोन्स जो आता है वो दे सकते हो, या फिर च्यू बोन आता है वो आप लोग दे सकते हो, ताकि वो उस पर चबाए तो एक तो उसको मज़ा भी आए टेस्ट का, और दूसरा जो इरिटेशन दांत का हो रहा है वो भी बंद हो जाए। बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि Choostix यूज़ करते हैं, उसमें कभी-कभी क्या होता है कि डॉग उसको निगल लेते हैं तो कभी-कभी प्रॉब्लम हो सकता है और वोमिटिंग का भी चांसेस होता है। इसलिए जब भी आप लोग calcium bone यूज़ करोगे तो अच्छे ब्रांड का ही यूज़ कीजिए। कोशिश कीजिए कि पास वाले पेट शॉप में आप जाइए और उसके ऑनर से पता कीजिए कि उनके पास जो बेस्ट है वो ले लीजिए और उनसे पूछिए कि इसका रिजल्ट कैसा रहा है, फिर ही यूज़ कीजिए। और मैं कोशिश करूँगा कि अमेज़न पे कोई टॉय मिल जाए या फिर कोई calcium bone या फिर च्यू बोन कोई मिल जाए तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप लोग अपने पप्पी को दे सकते हो। और आप लोग चाहो तो आ, क्या हो गया, को हो गया, क्या हो गया तेरे को, क्या हो गया? और आप लोग चाहो तो उसको कुछ डॉग टॉय भी दे सकते हो, थोड़ा सा मजबूत वाला, ताकि उसके साथ वो प्लेइंग करे, उसके ऊपर बैटिंग करने की कोशिश करे, उसको अपना दोस्त बना ले। तो आप लोग डॉग टॉय ज़रूर रखिए अपने पेट्स के लिए। कुछ जो बेस्ट डॉग टॉयज़ होंगे उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। दोस्तों आप लोग अपने डॉग को नो वाला ट्रेनिंग भी ज़रूर दीजिए। यदि आप लोग उसको सिखा दिए हो तब तो बहुत ही बढ़िया, अगर नहीं सिखाए हो तो आप लोग मुझे बता सकते हो, नीचे कमेंट कर सकते हो, मैं उस पर एक बहुत ही अच्छा सा, बहुत ही प्यारा सा वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों ये था हमारा आज का बहुत ही छोटा सा वीडियो, बहुत ही प्यारा सा वीडियो। आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे ताकि आपको ऐसी बहुत सारी वीडियोस मिलती रहे, और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर ले। इसी तरीके के रेड कलर में आपको नीचे सब्सक्राइब मिल जाएगा। दोस्तों हम लोग मिलते रहेंगे बहुत सारे वीडियोज़ में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।